नमस्कार। कल हमने अपने फिजिक्स के second paper wave and oscillations BSc part one maths में डैम्प फोर्सेज को समझा था और साथ ही डैम्प फोर्सेज के बाद डैम्प फोर्स में जब कोई कण गति करेगा तो उसका किस प्रकार का स्वरूप होगा, इससे हम परिचित हुए थे। मैंने आपको बताया था कि जब यदि किसी पार्टिकल पर रिस्टोरिंग फोर्स लगता है तो मूलतः रिस्टोरिंग फोर्स माध्य स्थिति की ओर लगता है और वह उसकी गति को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी होता है। परंतु व्यवहार में फ्रिक्शन फोर्स, विस्कस फोर्स, ये सारे जो फोर्सेज के प्रकार हैं, ये डैम्प फोर्सेज के प्रकार हैं, अवमंदन बल हैं और इनकी जो प्रकृति होती है वो नॉन कंजर्वेटिव होती है। जब सरल आवर्त गति कर रहे कण के रिस्टोरिंग फोर्स के साथ में इस प्रकार के नॉन कंजर्वेटिव फोर्स भी कार्य करते हैं तो हम व्यवहार में प्रकृति में भी ऐसा देखते हैं कि इनके आयाम और ऊर्जा में निरंतर कमी होती जाती है और जैसे जैसे कमी होती जाती है एक स्थिति आती है कि फिर ये स्थिर अवस्था में आ जाते हैं। तो जो ऐसा दोलक है उसको अवमंदित दोलक कहलाते हैं। जैसे मान लीजिएगा झूले पर एक बार हम झूला दे करके छोड़ दें तो हम देखेंगे कि धीरे धीरे उसके आयाम में कमी होगी और जो व्यक्ति झूला झूल रहा है वह एक कुछ समय के बाद स्थिर अवस्था में आ जाएगा। तो इस तरह के जो भी अवमंदित दोलक हैं उन पर दो प्रकार के बल कार्य करेंगे। एक पर रिस्टोरिंग फोर्स कार्य करेगा। रिस्टोरिंग फोर्स के लिए F R is equal to minus K Y, जहाँ पर के फोर्स कांस्टेंट है, और डैम्पिंग फोर्स का जो मान होता है वह है F D is equal to minus lambda B होता है। लैम्डा डैम्पिंग कोफिशिएंट है और इस प्रकार से दोलक पर परिणामी बल जो लगेगा वो इन दोनों के सम से दिया जाएगा। न्यूटन के सेकंड नियम का हम उपयोग करते हैं, ये समीकरण हमको प्राप्त हो जाता है।
अब इस समीकरण में हम कुछ कांस्टेंट यूज कर रहे हैं, जिसमें से एक है lambda by m is equals to one upon tau is equals to two R. मैंने कल डैम्पिंग फोर्स में जब कण गति करता है तो विस्तार से आपको बताया था और मैंने कहा था कि एम बाई लैम्डा जो टर्म है उसकी जो डायमेंशन निकल के आती है वो टाइम की निकल के आती है, इसलिए लैम्डा बाई एम को हमने वन अपॉन टॉ कहा है, जिसको टू are माना है, आर डैम्पिंग कोफिशिएंट है और टॉ को हमने रिलैक्सेशन टाइम कहा है। कल हमने रिलैक्सेशन टाइम आपको समझा दिया था कि रिलैक्सेशन टाइम वो टाइम है जिसमें जब अवमंदन बल के प्रभाव में जब कण गति कर रहा है तो जो प्रारंभिक अवस्था है वह प्रारंभिक अवस्था के वेग का बी जीरो बटा ई रह जाता है, यानी 36.8 रह जाता है, तो वह जो समय होगा वह समय रिलैक्सेशन टाइम कहलाएगा। दूसरा कांस्टेंट से आप परिचित हैं, हम प्रारंभ से बारहवीं क्लास से करते आ रहे हैं, के बाई एम को हम ओमेगा जीरो स्क्वायर लिखते हैं, इसका अर्थ हुआ ये उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। तो जब कण पर प्रत्यानयन बल के साथ साथ अवमंदन बल और कार्य कर रहे हैं तो उसकी जो इक्वेशन आ गई है वो सरल आवर्त गति में एक टर्म और आ गई है, उसका मान है two R D Y by D T. अब हम इस के हल प्राप्त करने के लिए हम इसके सॉल्यूशन मान रहे हैं कि y is equals to e की पावर अल्फा टी और इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकाल रहे हैं, सेकंड डेरिवेटिव निकाल रहे हैं। फर्स्ट डेरिवेटिव और सेकंड डेरिवेटिव निकालने के बाद जो हमारी इक्वेशन आई है <coughs> जिसमें हमने डैम्पिंग कोशिश डैम्पिंग कोफिशिएंट और नेचुरल फ्रीक्वेंसी का यूज किया है, यानी कि d two y by d t square plus two R d y by d t plus omega zero square by, इस समीकरण में फर्स्ट डेरिवेटिव, सेकंड डेरिवेटिव और डिस्प्लेसमेंट की समीकरण को रख रहे हैं तो हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन प्राप्त हो रही है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो सॉल्यूशन प्राप्त हो रहे हैं जिसको हम इस प्रकार से निकालते हैं, x is equals to minus b plus minus b square minus four a c upon two a. दो सॉल्यूशन प्राप्त होने से हमें जो मास्टर इक्वेशन प्राप्त हो रही है डिस्प्लेसमेंट के लिए वह समीकरण है y is equals to a e की power minus r plus square root of r square minus omega square complete multiplied by t, and second term is b e की power minus r minus r minus square root of r square minus omega square t.
और इस समीकरण में हम देख रहे हैं कि ए और बी कांस्टेंट है, ए और बी जो कांस्टेंट है ये दोनों नियतांक हैं जिनके मान प्रारंभिक स्थिति से ज्ञात किए जा सकते हैं। अब खास बात क्या है, महत्वपूर्ण बात क्या है, उसको हमें स्टडी करना है। ये जो इक्वेशन नंबर टू हमें प्राप्त हुई है, इस इक्वेशन नंबर टू को हम आर और ओमेगा ज़ीरो के डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन पर स्टडी करना चाहते हैं। इसमें तीन तरह की संभावनाएँ जन्म लेती है। First case, if R is very greater than omega zero, R ध्यान रहे डैम्पिंग कोफिशिएंट है, जब इस केस की स्टडी करेंगे R is very greater than omega zero तो हम इसको ओवर डैम्प कहेंगे। And second case, if R approaches omega zero, this case is said to be critical damp. And if third case R is very less than omega zero, R is damping coefficient, यानी डैम्पिंग बहुत कम है, तब उस केस को हम अंडर डैम्प कहेंगे। अब इन तीनों केसेस की हम स्टडी करना चाहते हैं। तो मान लीजिएगा सर्वप्रथम आर का जो मान है यह है case first, R is very greater than omega zero. अगर ऐसा है तो हम इसको कैसे कर सकते हैं देखिएगा। निश्चित रूप से ये जो इक्वेशन नंबर टू हमारी आई थी इसमें square root of R square minus omega square है, R is very greater than omega zero है तो ये मान पॉजिटिव होगा। Let us say this value is gamma, therefore this equation number two master equation become y is equals to e की power minus R plus gamma multiplied by t plus b e की power minus R minus gamma t. Therefore e की पावर माइनस आर टी को हम बाहर ले लें, इनर साइड में रह जाएगा ए ई की power gamma t plus B की पावर माइनस गामा टी। हम इसको सॉल्व करें तो सॉल्व करने पर हमें जो इक्वेशन प्राप्त हो रही है वह इक्वेशन है ई की power minus R t A plus B is multiplied by e की power gamma t plus E की power minus gamma t by two plus A minus B E की पावर गामा टी माइनस ई की power minus gamma t by two. तो इस प्रकार से हमें दो टर्म प्राप्त हो रहे हैं। हम कुछ ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन को जानते हैं। जो पहले टर्म में ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन आ रहा है उसका मान कॉस हाइपरबोलिक गामा टी है, जबकि सेकंड जो टर्म आ रही है उसका मान साइन हाइपरबोलिक गामा टी है। इन ट्रिग्नोमेट्रिकल रिजल्ट्स का जब हम यूज कर रहे हैं तो एक्सप्रेशन डिस्प्लेसमेंट की किस प्रकार से बन रही है, ई की y is equals to e की power minus R t within bracket A plus B cos of hyperbolic gamma t plus A minus B sine of hyperbolic gamma t.
हमने इस इक्वेशन में a plus B को y zero sine hyperbolic phi कहा है, a minus B को y zero cos hyperbolic phi कहा है, और इन दोनों का जब हम सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं तो हमको ओवरडैम्प केस में <coughs> ओवरडैम्प केस के लिए रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट का जो इक्वेशन मिल रहा है उसका मान है y is equals to y zero e की power minus R T sine hyperbolic gamma T plus phi, और इसको मैंने इक्वेशन नंबर तीन कहा है। अब आप इस समीकरण तीन से देखिएगा, यदि ओवरडैम्प है तो ओवरडैम्प में जो डिस्प्लेसमेंट है वह डिस्प्लेसमेंट एक्सपोनेंशियल रूप में कम हो रहा है। अर्थात हम क्या कह रहे हैं कि दोलनी गति नहीं होती है और विस्थापन प्रारंभ में शीघ्रता से कम होकर तत्पश्चात धीरे-धीरे कम हो जाता है। इस प्रकार की जो गति कहलाती है यह गति डेड बीट होती है या एपीरियोडिक कहलाती है। और हमने इस तरह की गति को इस डायग्राम में आप देखिएगा, ओवरडैम्प में मैंने बताया है कि किस प्रकार से विस्थापन प्रारंभ में शीघ्रता से कम होकर के फिर तत्पश्चात धीरे-धीरे कम हो रहा है, और इस प्रकार की जो स्थिति है वह स्थिति ओवरडैम्प की बन रही है। दूसरा केस हम जो विचार करें वह है क्रिटिकल डैम्प। क्रिटिकल डैम्प में जैसा मैंने कहा कि R approaches omega zero, it means R is equals to omega zero. तो जो हमारी मास्टर इक्वेशन टू आई थी, जब हम उसमें आर अप्रोचेज ओमेगा जीरो लिख रहे हैं तो उन इक्वेशन के दोनों पदों में square root of R square minus omega zero square को हम एच मान सकते हैं, <coughs> जो बहुत स्मॉल क्वांटिटी होगी जिसको जीरो के रूप में भी लिख सकते हैं। देयरफॉर उस मास्टर इक्वेशन से जो इक्वेशन निकल के आएगी वो होगी ई की power minus R T within bracket within square bracket is A E की power S T plus B E की power minus H T, E की पावर एक्स और ई की पावर माइनस एक्स फॉर्मूला का यूज करते हुए हम इसको एक्सपेंड करते हैं और हमें जो टर्म प्राप्त हो रही है वह है ई की power minus R T within bracket C plus D T. C और डी को हमने ए प्लस बी और ए माइनस बी एच माना है। अब इस समीकरण में आप देखिएगा तो आप देख रहे हैं कि जो मान है दोलन के, ये केस हम ध्यान रहे, ये केस हम विचार कर रहे हैं किस पर, क्रिटिकल डैम्प पर। तो इस समीकरण से जो ये प्राप्त हुई है y is equals to E की power minus R T C plus D T, इसमें हम देख रहे हैं कि प्रारंभ में टी के बहुत लघु मान के लिए विस्थापन का मान इस समीकरण के द्वितीय पद के कारण थोड़ा सा बढ़ रहा है।
जो इसमें सेकंड समीकरण है उसके कारण प्रारंभिक अवस्था में जब टी का मान जीरो से जैसे ही थोड़ा सा धीरे धीरे बढ़ाया जाएगा तो डिस्प्लेसमेंट का मान थोड़ा सा बढ़ेगा और अधिक मान के लिए जैसे ही टी का मान हम अधिक करेंगे ई की पावर माइनस आर टी के कारण जो प्रथम पद है वह प्रभावी होने लगेगा और इसके प्रभाव स्वरूप विस्थापन शीघ्रता से कम होता हुआ शून्य की अवस्था को प्राप्त करेगा। इस प्रकार की जो गति बनेगी यह गति भी एपीरियोडिक होती है और इसको मैंने डायग्राम में बताया है कि किस प्रकार से छोटे टाइम के लिए विस्थापन का मान बढ़ रहा है और फिर यह मान तेज़ी से कम होने लग गया है। तो इस प्रकार के केस में हम देख रहे हैं चाहे ओवर डैम्प हो चाहे क्रिटिकल डैम्प हो, दोनों ही स्थिति में जो गति हमको मिल रही है वह एपीरियोडिक मिल रही है। अब हम तीसरा और अंतिम केस पर विचार करते हैं। यह महत्वपूर्ण केस है और यह केस है कि if R is less than omega zero, R का मान ओमेगा जीरो से कम है। ध्यान रहे आर डैम्पिंग कांस्टेंट है और ओमेगा जीरो oscillator का नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। तो मास्टर इक्वेशन टू में जो टर्म आ रही थी square root of R square minus omega square, अब हमें उस टर्म में square root of minus one common लेकर के इसको डिफाइन करना पड़ेगा। So it become omega square root of omega zero square minus R square. इसका अर्थ हुआ कि square root of R square minus omega square को अब हमें आयोटा ओमेगा लिखना पड़ेगा और ओमेगा का जो मान है वह है square root of omega zero square minus R square है, which is a positive quantity. तो इस नए सब्स्टिट्यूशन के साथ, तो इस नई अप्रोच के साथ अब हम इक्वेशन नंबर टू पर आते हैं। तो और जब हम इक्वेशन नंबर टू पर इस सब्स्टिट्यूशन का यूज करेंगे तो इसका मान हो जाएगा ए ई की power minus R plus iota omega t plus B E की power minus R minus iota omega t. E की पावर माइनस आर टी को कॉमन ले लिया within square bracket A E की power iota omega t plus B E की power minus iota omega t. E की पावर आयोटा थीटा, ई की पावर माइनस आयोटा थीटा को हम यूज करते हुए जो रिजल्टेंट एक्सप्रेशन निकाल रहे हैं उसका मान निकल के आ रहा है ई की power minus R t within square bracket A plus B cos omega t plus iota A minus B sine omega t. अब आप देखिएगा कि ये जो टर्म है यह डिस्प्लेसमेंट की है, रियल क्वांटिटी है। इसका मतलब राइट हैंड साइड के जो टर्म है A plus B, A minus B, ये भी रियल होने चाहिए। इस कारण से हमने कहा ए प्लस बी का मान मान लीजिए बाई जीरो साइन फाई है, ए माइनस बी का मान बाई जीरो कॉस फाई है। तो इस नए सब्सटीट्यूशन को जब हम इसमें फीड करते हैं तो यह मान हमको प्राप्त होता है y is equals to y zero e की power minus R T sine of omega t plus phi. इसका अर्थ हुआ कि अंडर डैम्प केस में, अल्प अवमंदन में, न्यून अवमंदन में हमने विस्थापन की जो समीकरण प्राप्त कर ली है उस समीकरण में दो पद आ रहे हैं, ई की power minus R T and second term is sine of omega t plus phi. Y zero यहाँ पर अधिकतम आयाम है। तो इस समीकरण से आप क्या देख रहे हैं कि न्यून अवमंदन की स्थिति में दोलक सरल आवर्त गति करता है, परंतु दोलक का जो आवर्त काल है उसमें वृद्धि हो जाती है, क्योंकि आवर्त काल का मान होगा t is equals to two pi by omega, और ओमेगा के स्थान पे हम लिखेंगे square root of omega zero square minus R square. Therefore time period expression become two pi divided by square root of omega zero square minus R square. तो जब oscillator simple harmonic oscillator कर रहा था तो टाइम पीरियड का मान आ रहा था t is equals to two pi by omega zero, और अब इस टाइम पीरियड के मान में वृद्धि हो गई है, वृद्धि हो गई है और हम कह सकते हैं कि आवृत्ति के मान में कमी हो गई है। अतः स्पष्ट है कि न्यून अवमंदन की स्थिति में अंडर डैम्प पोजीशन में दोलक का आवर्तकाल मुक्त दोलक के आवर्तकाल की तुलना में अधिक हो गया है, लेकिन आवृत्ति के मान में कम हो गई है। यदि अवमंदन का मान अल्प रहे, अर्थात अल्पमंदन का मान इतना रहे कि हम ओमेगा को ओमेगा जीरो मान लें, तब विस्थापन और समय आलेख से स्पष्ट है कि निश्चित रूप से <coughs> दोलक का जो आयाम है वह आयाम बाई जीरो ई की पावर माइनस आर टी के बराबर होगा। इसका अर्थ हुआ कि जो दोलक का आयाम है वह समय के साथ चरघातांकी रूप से कम हो रहा है, एक्सपोनेंशियल कम हो रहा है। हालाँकि इस समय जो गति है वह निश्चित रूप से सरल आवर्त गति ही होगी। मान लीजिएगा टॉ जो रिलैक्सेशन टाइम है one upon R two T के बराबर है, तो इस समय अवमंदित दोलक का जो आयाम होगा वह आयाम A is equals to Y zero upon E होगा। It means जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है उसका 36.8% रह जाएगा। अर्थात जितने समय में दोलक का आयाम अपने प्रारंभिक आयाम का 36.8 रह जाता है, हम उस समय को रिलैक्सेशन टाइम <coughs> हम उस समय को आयाम का रिलैक्सेशन टाइम अर्थात एम्पलीट्यूड ऑफ रिलैक्सेशन टाइम बोलते हैं, जिसको मैंने डायग्राम में भी बताया है कि किस प्रकार से टाइम के रेस्पेक्ट में जो एम्पलीट्यूड है वह एम्पलीट्यूड के मान में धीमे धीमे गति कमी हो रही है। तो आज हमने डैम्प harmonic oscillator की इक्वेशन को सॉल्व किया है और इस इक्वेशन को हमने तीन भाग में सॉल्व किया, over damp, critical damp, under damp. अब इन उदाहरणों से हम इन बातों को समझते हुए कल यह ज्ञात करेंगे कि इस केस में अब कुल काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, कुल पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, टोटल एनर्जी का मान कितना होगा और साथ ही साथ हम क्वालिटी फैक्टर का एक्सप्रेशन भी निकालेंगे। यह कार्य हम कल करने वाले हैं। जब तक आप इस कार्य का अभ्यास करें और इसको अध्ययन करें, अभ्यास करें और कोई प्रॉब्लम आए तो आप व्हाट्सएप करके संदेश कर सकते हैं। धन्यवाद।